Hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. आज मैं लेके आई हूँ kaju katli की ऐसी Recipe जो हम इतना ढेर सारा kaju katli सिर्फ और सिर्फ इतने काजू से बनाएँगे, और वो भी बिना गैस जलाए हुए। तो गिनती में करीबन काजू ये 10 से 15 काजू है। तो इतनी आसान सी Recipe है जो नौसिखिया भी होगा ना वो भी बना सकता है, और बिना गैस जलाए हम बनाएँगे। और सोचो कि 10 से 15 काजू में हम ढेर सारी कम से कम किलो भर kaju katli बनाएँगे। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है एक मिक्सर जार और उसमें हम डालेंगे चीनी को। चीनी को हमें पीसना है क्योंकि जब गैस नहीं जलाएँगे तो चीनी मेल्ट कैसे होगी, तो इसलिए इसको पीसेंगे हम। एक कटोरी ले लिया है मैंने, कटोरी के माप में मैं सारी चीज़ें आपको बताऊँगी। देखिए एक कटोरी पूरा भर के हमें चीनी ले लेना है। चीनी करीबन 250 ग्राम के करीब है ये, और इसको मिक्सिंग जार में डाल देंगे। और अब लेना है काजू, जो हमने 15 काजू लिया था ना, वो काजू भी इसी चीनी में डाल देना है। मार्केट में हज़ारों रुपए किलो मिलती हैं ये सब मिठाइयाँ, तो आज मैं इसे 70 से 80 रुपए में आपको बना के दिखाऊँगी और टेस्ट में ज़्यादा फ़र्क आपको नहीं लगेगा। तभी इसको पीस लिया है मैंने, देखिए एकदम पाउडर फॉर्म में इसको पीसना है इस तरीके से। मैं आपको चम्मच से दिखाती हूँ, बिल्कुल ही एकदम से महीन पीसना है, दरदरा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इस तरीके से पीस लेना है। और अगर थोड़ा सा भी दरदरा लग रहा है तो फिर हमें इसको छान लेना है। और वैसे भी अगर दरदरा लगे या ना लगे फिर भी इसको छानना ज़रूरी है। ये मैंने छन्नी ले लिया है, एक थाली ले लिया है और थाली में इसको अच्छी तरीके से छान लेंगे। त्योहारों का टाइम चल रहा है और ज़्यादातर त्योहारों में हमारे यहाँ मिठाइयाँ बनती रहती हैं या फिर हम मार्केट से खरीद के लाते हैं। तो अगर वो मार्केट वाली मिठाई हम घर में ही अगर सस्ते में बना लें तो क्या बात है। तभी इसको मैंने छान लिया है, जो बचा हुआ है इसको हम इसे आगे यूज़ करेंगे। तो अभी ये मैंने ले लिया है चना। चना ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है, छिला हुआ और भुना हुआ चना है ये। ये साबुत भी आता है और दाल फॉर्म में भी आता है। तो आपके पास जो भी हो वही चना यूज़ करिए, लेकिन वो छिलका बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए उसमें और भुना हुआ होना चाहिए। तो ये ले लिया मैंने एक कटोरी। अगर वजन में कहें तो ये 200 ग्राम के करीब है। इसे भी हमें मिक्सी जार में उसी में पीसना है। और ये लिया है मैंने 4 हरी इलायची, वो भी इसी में डाल देना है। और अब लेना है जो हमारा बचा हुआ था ना, हमने छाना था काजू और चीनी जो बची हुई वो भी इसमें डाल देना है। और ढक्कन लगा के इसे भी एकदम पाउडर फॉर्म में पीस लेना है। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनी है, आप एक बार बना के देखेंगे ना और जिसको खाने को देंगे तो पता ही नहीं कर पाएगा कि किस चीज़ से बनी हुई है। तो देखिए ये भी पिस चुका है, इस तरीके से इसको भी पीस लेना है। देखिए एकदम पाउडर में होना चाहिए चना भी, बहुत ही आसानी से पिस जाता है, भुना हुआ चना है ना तो इसलिए बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी पिस जाता है। और इसको भी हम छन्नी से छान लेंगे। बिना छाने हमें कोई भी चीज़ यूज़ नहीं करना है, क्योंकि कितना भी अच्छा से हम पीस लेना थोड़ा बहुत तो रह ही जाता है उसमें। तो छन्नी जो यूज़ करें ना वो बारीक होनी चाहिए, आटा वाली छन्नी जो होती है हमारी ना वो यूज़ करें। देखिए इतना बच ही गया, देखिए अब इसको हमें नहीं यूज़ करना है, इसको बाहर निकाल देना है।
और अब चम्मच से इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। और जिस कटोरी से हमने चीनी ली थी ना, सेम उसी कटोरी से हमें लेना है ये पाउडर वाला दूध, जिसे मिल्क पाउडर भी बोलते हैं। एक कटोरी दूध पाउडर इसमें डाल देना है देखिए, और इसको डाल के इसे भी अच्छी तरीके से पूरा मिला लेना है। और अब लेना है तीन से चार चम्मच देसी घी। ये छोटी कटोरी है, मैंने चम्मच से नाप लिया है, करीबन तीन से चार चम्मच है। और इसको थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे हम इसमें। और अब इसे हाथ से मिलाना है, चम्मच से नहीं मिलाना है, हाथ से हमें अच्छी तरीके से इसको मिला लेना है। जैसे मोइन देते हैं ना, जैसे कचौरी वचौरी बनाते हैं, तो उस तरीके से हमें इसको थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छी तरीके से इसको मोइन टाइप का दे देना है। देखिए जो बचा हुआ घी है ना, उसको भी डाल देना है इसमें। घी को थोड़ा सा मेल्ट कर लें तभी डालें। देखिए इस तरीके से इसको अच्छी तरीके से पूरा मिल जाना चाहिए। तो इस तरीके से मिलाना है। देखिए मैं मुट्ठी बाँध के आपको दिखाती हूँ। देखिए ऐसे हो जाना चाहिए, इस तरीके से पूरा चीज़ें हमें मिक्स कर लेनी है। और अब लेना है दूध। आधा कप के करीब मैंने दूध लिया है। दूध बॉयल करके मैंने पहले से ही रखा हुआ था और इसको चम्मच से डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके इसको भी ऐसे मिलाएँगे। एक साथ दूध को नहीं डालना है और दूध ठंडा है, दूध गर्म नहीं है, इस चीज़ का ध्यान देना। और जो बचा हुआ दूध है ना, उसे भी ऐसे एक एक चम्मच करके ऐसे दो दो चम्मच डाल के और फिर उसके बाद में हम इसको मिलाते रहेंगे। इकट्ठा नहीं डालना है, इकट्ठा डालने से क्या होगा, या तो गीला ही हो जाएगा या फिर अच्छी तरीके से डो नहीं बन पाएगा। तो देखिए थोड़ी थोड़ी देर पे डालते रहेंगे और देखिए इस तरीके से हमें डो बना लेना है इसका। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी मिठाई बनेगी। ना गैस जलाने की झंझट और ना ही हमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत पड़ी है। और जितनी मिठाई बनेगी ना, उतनी अगर हम kaju katli लेने जाएँगे मार्केट में तो हज़ारों रुपए आराम से निकल जाएँगे हमारे। तभी अच्छी तरीके से ये देखिए डो बन गया है और ये एक लेना है हमें बटर पेपर। बटर पेपर इसलिए लेना है ताकि ये हमारी मिठाई चिपके ना। तो अभी बटर पेपर को बिछा लेना है, बिछा के ये पूरा डो ले लेना है और लेके हम चलिए इसको बेलेंगे। देखिए इस तरीके से इसको पहले थोड़ा थोड़ा सा हाथ से फैला लेंगे। देखिए इस तरीके से फैला लेना है और अब इसे अच्छी तरीके से बेल लेना है। मिठाई जैसी होती है kaju katli उसी तरीके से बेलना है, ना ज़्यादा मोटी और ना ही ज़्यादा पतली करनी है हमें। और फिर एक चाकू लेना है, चाकू से इसे हमें स्क्वायर शेप देना है, इसलिए साइड साइड्स का हम ऐसे कट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से, क्योंकि हमें चौकोन बनाना है ना, उस तरीके से हमें इसको पहले कट कर लेना है। इससे क्या होगा, मिठाई की शेप अच्छी आएगी, क्योंकि kaju katli क्या होती है, डायमंड शेप में होती है, तो उसी शेप में हमें काटना है। तो अभी देखिए चारों तरफ से मैंने इसको कट कर लिया है और ये भी पता चल जाएगा कि कितना मोटा कितना पतला हमें बनाना है, उस तरीके से हमें। अभी देखिए जो बचा हुआ है ना, उसको साइड साइड में फिर से हम लगा देंगे। ये एक तरीका है एक साथ बनाने का मिठाई। अगर आप चाहें तो इसे बाद में भी बेल के बना सकते हो, लेकिन एक साथ ही अगर कट करनी है मिठाई तो इस तरीके से आप साइड साइड में से चौकोन शेप में देना है, तो इस तरीके से हम लगा देंगे चारों तरफ, जो हमने कट करके पहले निकाल लिया था। चारों तरफ लगा के हम बेल लेंगे ना तो बहुत ही बढ़िया बनेगा, ऐसा नहीं है कि हाँ ये ख़राब हो जाएगा। देखिए इस तरीके से बेल लेंगे तो देखिए हो गया ना एकदम बराबर, पता चल रहा है कहीं से भी कि हाँ हमने इसमें ज्वाइंट किया हुआ है। तो थोड़े-थोड़े ट्रिक हैं जो आप अपना के ना अच्छी तरीके से आप घर में ही मिठाई बहुत ही बढ़िया बना सकते हो, बिना मेहनत के, बिना देरी के और कम खर्चों में। तो अभी जो बाहर के वेस्टेज है उसे भी निकाल देना है इसे, फिर से हमें चौकोन शेप ही देना है इसका, और थोड़ा बड़ा हो गया ये। और अब इसमें निशान लगा लेना है पहले। देखिए कितना बड़ा हमें चाहिए मिठाई, छोटा बड़ा जिस हिसाब से आप कट करेंगे। पहले से ही इसमें निशान लगा लें, उसके बाद में इसे कट करें। देखिए पहले सीधा सीधा ऐसे कट करेंगे, क्योंकि kaju katli थोड़ी लंबी होती है ना, इसलिए थोड़ा सा हम इसको बड़ा पीस में काटेंगे। और अब इसे बीच से कट करेंगे। देखिए बीच से इसको इस तरीके से कट करेंगे, तब हमारा बढ़िया एकदम डायमंड शेप में मिठाई निकलेगी। क्योंकि अगर हम साइड साइड से कट करेंगे ना तो उतनी मिठाइयाँ नहीं निकलेंगी जितनी हम बीच से कट करेंगे। देखिए इस तरीके से काफ़ी सारी हमारी डायमंड शेप की मिठाई निकल चुकी है ना kaju katli. और अगर आप चाहें तो इसके ऊपर से चांदी का वर्क आता है ना, वो लगा सकते हैं। मैंने नहीं लगाया है, आप लगाना चाहें तो लगा दें, तो बिल्कुल एकदम से ही मार्केट वाली मिठाई बन जाएगी हमारी। तब कोई पहचान भी नहीं पाएगा अगर आपने चांदी का वर्क लगा दिया इसमें तो। तो इस तरीके से आप kaju katli घर में ही बना सकते हैं, दस और पंद्रह काजू से ही। तो देख के लग रही ना मार्केट वाली kaju katli. ये करीबन किलो भर तक बन गया है, माप में कहें तो एक किलो तक बन गया है। मैंने वेट तो नहीं किया है, लेकिन देख के लग रहा है। ये दो प्लेट में मैंने बना के रखा हुआ है। ये पूरा वही मिठाई है जो हमने सामान यूज़ किया हो उतने का। तो आप इसे बॉक्स में भर के स्टोर भी कर सकते हैं दो से तीन दिन के लिए, ज़्यादा टाइम के लिए नहीं स्टोर करना है इसको, क्योंकि हमने इसमें दूध का यूज़ किया है ना, इसलिए ज़्यादा टाइम के लिए इसको बाहर नहीं रखना है। चलिए मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितनी बढ़िया मिठाई बनी हुई है। ना हमने गैस जलाई और ना ही हमने किसी चीज़ को पकाया हुआ है। तो देखिए मैंने इसको स्टोर करके रखा हुआ था, दो दिन की बाद की मिठाई है। ये मैंने फ्रिज में रखा हुआ था। देखिए इस तरीके की है फ्रिज में रखने के बाद में। तो फ्रेंड्स कैसी लगी ये kaju katli की Recipe ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और शेयर ज़रूर करना। और चैनल पे जो नए आए हैं सो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।